जी, आज नतीजे आए, 4 राज्यों के नतीजे आए। छत्तीसगढ़ का हमारा चुनाव हुआ, जो जनादेश मिला है उसका हम सम्मान करते हैं। लोकतंत्र में हमारा अटूट विश्वास है। 5 साल पहले हमारी सरकार बनी और 5 साल से हमने, हमारी सरकार ने पूरी निष्ठा से छत्तीसगढ़ के लोगों की सेवा की, हर वर्ग के लिए, चाहे हमारे ट्राइबल बहन भाई हों, चाहे अनुसूचित जाति, किसान, मजदूर, महिलाएं, स्वयं समूह, युवाओं के लिए, हर तरह से हर तरफ हमारा प्रयास रहा कि छत्तीसगढ़ के विकास में सबको हिस्सा मिले। कहीं ना कहीं हम अपना ये संदेश जनता तक पूरी तरह से नहीं पहुंचा पाए। नतीजों से यही लगता है। निराशाजनक जरूर हैं ये नतीजे, लेकिन congress पार्टी कभी हताश नहीं हुई। हमने चुनाव हारे भी हैं, जीते भी। हार कर फिर खड़े होना यही बहादुर योद्धाओं का काम होता है। हमारे वर्कर बहादुर योद्धा हैं। पहले भी उन्होंने इस तरह की चुनौतियों का सामना किया और आगे भी हम राहुल जी के नेतृत्व में, खड़गे जी के नेतृत्व में हम लोगों की, गरीबों की, वंचित वर्गों की, जरूरतमंद लोगों की लड़ाई लड़ते रहेंगे। उनके हक की लड़ाई हम लड़ते रहेंगे। जो जीते हैं उन्हें हम बधाई देते हैं। आने वाले समय में हम उम्मीद करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार लोगों का पूरा पूरा ध्यान करे, लोकतंत्र में विश्वास रखे और जो काम, अच्छे कार्य हमने शुरू किए उनको वो आगे बढ़ाएंगे।
जैसा मैंने कहा, लोकतंत्र में हमारा विश्वास है और एक मजबूत विपक्ष की तरह से हम काम करेंगे। जहां हमें ठीक लगेगा हम जनता हित में, जनहित में सरकार का सहयोग भी करेंगे, लेकिन लोगों की आवाज हम पूरी तरह से सदन में भी और बाहर भी उठाएंगे। कुछ महीनों में लोकसभा का चुनाव आने वाला है। हमें देखना है समीक्षा करते हुए कि हमारी क्या कहां पर कमजोरी रही, उसकी पूर्ति करते हुए फिर से अगले चुनाव की तैयारी करनी। मिलजुल कर हम ये लड़ाई लड़ेंगे और जो हमारी विचारधारा की लड़ाई है, अपनी विचारधारा, देश की विचारधारा के लिए हम पूरी मजबूती से आगे बढ़ेंगे और लोकसभा चुनाव के लिए हम पूरी तैयारी करेंगे।
मैडम ये
शैलजा जी, आखिर कहाँ पे कमी रह गई? आपने कहा 5 साल हर वर्गों के लिए आपने काम किया, आखिर 5 साल काम करने के बाद 15 साल की जो सरकार थी उसे फिर से मौका दिया, आप लोगों को मौका नहीं मिला।
बिल्कुल आपने ठीक बात कही और ये किसी को नहीं लगता था, ना मीडिया में किसी को लगता था, नेशनल मीडिया में ना छत्तीसगढ़ की मीडिया में, कि यहाँ पर congress की सरकार नहीं बनेगी या भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, किसी को नहीं लगता था। तो हम इसके बारे में समीक्षा जरूर करेंगे और आपने जो कहा कि कहाँ क्या कमी रही, उसको हम बड़ी गहराई से उस पर विचार करेंगे।
मैडम ये सरगुजा संभाग में जो कुछ सीटें हैं वो congress ने पूरी तरीके से हारी है, खुद एक्स डिप्टी सीएम जो हैं वो भी हार चुके हैं, तो क्या लगता है ये काफी इफेक्ट किया है इस हार में सरगुजा संभाग?
जी, कई जगह हैं, लेकिन इसके विपरीत आप देखिए कि कुछ जगह हम बहुत ही बढ़िया ढंग से भी जीते हैं, वहां के मार्जिन्स आप देखिए। तो ये सारी बातें देखने वाली कि क्या कारण है कि कहीं तो आप 20,000 से हार रहे हैं और कहीं एक ही लाइन में आप सारी सीटें बहुत बढ़िया प्रचंड बहुमत से जीत रहे हैं। तो इन सब चीजों को हमें देखना पड़ेगा कि कहाँ पर हार हुई तो क्यों हुई, कहाँ पर इतना ज्यादा हार हुई तो क्यों हुई, कहाँ पर हम इतने ज्यादा अच्छी तरह से जीत।